हेलो दोस्तों, आप सभी का HindiToEnglish में स्वागत है। और दोस्तों आज का वीडियो लेसन 38 के अंतर्गत बन रहा है और आज हम लोग रिवीजन करेंगे, तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा। और दोस्तों इस चैनल की खास बात यह है कि आप यह नहीं कह सकते हैं कि सर आपने बताया नहीं। यदि आप मेरे वीडियोज को नहीं देखते हैं, लेसन वाइज नहीं देखते हैं, then the fault is yours, तो गलती आपकी है। दोस्तों आज का पहला सेंटेंस है, मेरे पास साइकिल नहीं है इसलिए मुझे पैदल स्कूल जाना पड़ता है। तो मेरे पास साइकिल नहीं है, I have no bicycle, I have no bicycle, so मुझे पैदल स्कूल जाना पड़ता है, I have to go to school on foot. पैदल का होता है ऑन फुट, और मुझे जाना पड़ता है, मुझे पढ़ना है। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया है, तो वो वीडियो आप जरूर देखेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस है, उसके पास पढ़ाई के प्रति समर्पण की भावना है इसलिए वह अवश्य एक डॉक्टर बनेगा। यहाँ क्या है, उसके पास, यानी कि he has, he has a sense of dedication, he has a sense of dedication, उसके पास समर्पण की भावना है, किसके प्रति, पढ़ाई के प्रति। के प्रति का टुवर्ड्स लिखेंगे, टुवर्ड्स, और अपने का हिज लिखेंगे, ही के अनुसार हिज हो जाएगा, टुवर्ड्स हिज स्टडीज, इसलिए वह अवश्य एक डॉक्टर बनेगा। So he will definitely become a doctor, definitely become a doctor. Next sentence है, तुम अपने जीवन में कुछ नहीं बनोगे क्योंकि तुम्हारे पास अंग्रेजी का कोई ज्ञान नहीं है। और दोस्तों इस दुनिया में आगे बढ़ने के लिए अंग्रेजी का ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है, इसलिए आप लोग सभी मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिए। दोस्तों बहुत सारे ऐसे ऐप्स हैं, वीडियोज हैं जहां पर आपको पैसे लगते हैं, पैसे खर्च करना पड़ता है, लेकिन इस चैनल पर मैं आपको बिल्कुल फ्री में बताता हूं। मेरा एक और चैनल है ऑल राउंड नॉलेज, यदि मैं इस वीडियो को उस चैनल पर डालूं तो मुझे कुछ पैसे भी मिलेंगे, लेकिन इस चैनल पर आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं बहुत ही मेहनत कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मुझे फल जरूर मिलेगा इस चैनल में भी। तुम अपने जीवन में कुछ नहीं बनोगे, you will not become anything, you will not become, या फिर बी का भी यूज कर सकते हैं, you will not become anything या फिर शॉर्ट में यह भी कह सकते हैं you will be nothing in your life, अपने जीवन में, क्योंकि तुम्हारे पास अंग्रेजी का कोई ज्ञान नहीं है। Because you have no knowledge of English. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, यह घर कैसे मेरा नहीं होगा। तो जैसे यह घर मेरा होगा, this house will be mine, यहाँ पर माइन यूज होता है, तो उसी प्रकार यहाँ पर होगा। सबसे पहले कैसे का इंग्लिश लिखेंगे हाउ, उसके बाद विल लगा देंगे हाउ विल, और यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, यह घर, how will this house not be mine. Last में यदि माई का यूज होगा तो हमेशा माइन में चेंज हो जाएगा। आप लोग सभी लेसन को जरूर देखेंगे क्योंकि इस लेसन में हम लोग क्या कर रहे हैं, रिवाइज। राम एक आदर्श विद्यार्थी है, दूसरी तरफ श्याम एक कामचोर है। तो यहाँ पर होगा Ram is an ideal student, यहाँ पर आई वॉवेल है इसलिए एन यूज होगा। Ram is an ideal student on the other hand, दूसरी तरफ का क्या लिखते हैं, ऑन द अदर हैंड। तो इसे दी पढ़ेंगे क्योंकि ओ वॉवेल है और जब भी वर्ड वॉवेल से शुरू होता है तो इसे दी पढ़ा जाता है। Ram is an ideal student on the other hand Shyam is a shirker. कामचोर को इंग्लिश में कहा जाता है सरकर। मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूं बल्कि मैं तुम्हारा दोस्त हूं। I am not your enemy, rather, बल्कि का लिखेंगे rather I am your friend, I am your friend. Next sentence है, एक दिन मेरे पास लाखों सब्सक्राइबर होंगे क्योंकि मैं एक मेहनती और समर्पित शिक्षक हूं। एक दिन, one day I shall have lakhs of subscribers, क्योंकि मैं एक मेहनती और समर्पित शिक्षक हूं। Because I am a hard working, hard working and dedicated teacher, dedicated teacher.
ये लड़के बेईमान है जबकि वो लड़के ईमानदार है। तो ये का दीज होता है और वो का दोज होता है। तो ये लड़के यानी दीज बॉयज. एक चीज हमेशा याद रखेंगे कि यह या ये के बाद कोई नाउन आएगा तो दोनों को एक साथ लिखेंगे। तो यहाँ पर क्या है, ये लड़के यानी these boys, these boys एक से अधिक है, आर हो जाएगा, आर डिसऑनेस्ट, जबकि का व्हाइल लिखेंगे, while those boys are honest. Next sentence है, उसके पास पैसे नहीं है इसलिए वह उदास है। He has no money so he is sad. मेरे पास अंग्रेजी पढ़ाने का आठ सालों का अनुभव है। I have an experience of eight years of teaching English. I have an experience of eight years of teaching English. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सभी वीडियोज को जरूर देखिएगा। All right dear students and friends, thanks for watching. Have a great day. Enjoy yourself.